हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई यूट्यूब चानल हैपी इटिंग विद पूजा सिंग आज मैं आप सब के साथ चिकन प्लाव की रस्पी शेयर करने वाली हूं जिसे बनाना बहुत ईजी है तो वीडियो को एंड तक देखे अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फिरंड्स के साथ शेयर करें तो चले एफे स्टार्ट करते हैं लोगन चिकन प्लाव बनाने क्लिए मैंने यहां दो बड़ी फैसको फाइनली चॉट कर लिए है दो बड़ी टेमाटरों को फाइनली चॉट कर लिया है खड़े मसालो मैंने यहां दो तेज़ पते दो बड़ी लजी और तीन लॉंग ली तुटेबलस्पून होड़ी पाउडर हुद्थ कर लिया है तो टेबलस्पून हल्दी पोडर ट्री टेबलस्पून लाल मिर्ज पाउडर तु टेबलस्पून नमक लिया है依ाह E सादर नुसार ले सकते हैं और यहां पर वन टेबल स्पून मीट मसाला पाउडर लिया है टू टेबल स्पून जिंजर गर्लिक पेस्ट लिया है मैंने यहां कड़ाई में दो बड़ी कर्ची तेल डालके गरम कर लिया है और इसमें खड़े मसाले डालके सौटे कर रहे हूं खड़े मसाले हमारे सौटे हो गए हैं तो अब मैं इसमें प्यास आट कर लूँगे प्यास को हमें हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है प्यास को मैंने 4-5 मिनट फ्राइ किया है उसका गलर थोड़ा चेंज हो गया है तो अब मैं इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट को मैं प्यास के साथ मिक्स कर लोंगी और 4-5 मिनट के लिए फ्राइ कर लोंगी तो 4-5 मिनट हो गई है, प्यास का कलर चेंज हो गया है तो अब मैं इसमें चिकन अट करूँगी यह मैंने 1 kg चिकन लिया है, जिसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसे हम फ्राइप कर लेंगे चिकन को उसके कलर चेंज होने तक ही फ्राइप करना है पांस से साथ मिनट हो गई है और चिकन का कलर भी चेंज हो गया है तो अब हम इसमें मसाले आड़ कर लेंगे लदी पाउडर लाल मिर्स पाउडर धन्या पाउडर और गरम मसाला पाउडर नमक अब इन्या अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालो को भूनने के लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ब्याट करूंगी मैंने यहाँ चिकन को मसालो के साथ 10 मिनट तक अच्छे से भून लिया है तो अब इसमें मैं टामाटर आड़ करूंगी इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी टामाटर को गलाने के लिए मैं यहाँ थोड़ा सा पानी आड़ कर रही हूं फिर मैं इसे ढख दूंगी और पांच मिनट तक पकने दूंगी टामाटर अच्छे से फ्राय हो गए है तो अब मैं इसमें मीट मसाला आड़ कर रही हूं मसाले को भूनने के लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी आड़ कर रही हूं ताकि मसाला जलेना यहाँ मैं थोड़े से धनिया पत्ते आड़ कर रही हूं चिकन हमारा मसालों के साथ अच्छे से भून गया है तो अब मैं इसमें पानी आड़ करूंगी मैं यहाँ पर डाई ग्लास पानी डाल रही हूं और एक उबाल आने तक इसी तरीके से पकने दूंगी पानी में उबाल आ गया है तो अब हम इसमें अपने चावल आड़ करेंगे यहाँ मैंने फाफ केजी बासमती राइस लिये हैं जिने मैंने पंदरा मिनट पहले धो के भिगो के रख लिया था आप चाहे तो कोई से भी चावल ले सकते हैं मैंने यहाँ पे दो गलास पानी एड़ कर लिया है और हाफ टीस्पून एक्स्ट्रा नमक भी एड़ कर लिया है अब मैं इसे हाई फ्लेम पे एक उबाल आने तक पकने दूंगी चावलों में उबाल आ गया है तो अब हम फ्लेम को लो कर लेंगे और धक्के से पकने देंगे मैं यहाँ निम्बू की दो स्लाइसेस फ्लेवर क्ले अड़ कर रही हूँ यह बिल्कुल ऑप्शनल है आप चाहे तो नड़ कर देंगे इस पॉइंट पर अगर आपको लगता है कि पानी थोड़ा कम है तो आप थोड़ा पानी एड़ भी कर सकते हैं मैंने यहाँ चिकन प्लॉव को दस मिनट तक लो फ्लेम पे ढखके पका लिया है तो हमारी चिकन प्लॉव अल्मुस्ट रेड़ी है तो अब मैं इसमें थोड़े से धन्या पत्ते आड़ कर लूँगी और इसे ढखके पांच मिनट क्ले और पकने दूँगी लो फ्लेम पे सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें